हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिल्कुल नई जानकारी आपको देने वाला हूं। दोस्तों, False 498 के साथ साथ False 376 IPC के केसेज बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों, मैंने ऐसे केसेज पे भी वीडियो बनाए जो जेन्यून है, और आज का ये वीडियो उस केस पे है जहां पर 376 IPC का मामला झूठा दर्ज कराया जाता है केवल सामने वाले को ट्रैप करने के लिए। अब दोस्तों, यहां तक कि आज के समय पे पत्नियां भी अपने पति पर 376 IPC लगा रही हैं, ये कह करके कि इसने शादी से पहले मेरे साथ संबंध बनाए थे। उसके बाद जबकि उसकी शादी हो चुकी है, उसके बाद भी पुलिस वाले 376 IPC में मामला दर्ज कर रहे हैं। इतनी दुर्दशा हो चुकी है। तो दोस्तों, ऐसा ही कुछ यदि आपके साथ हो जाता है तो आदमी बहुत बुरी तरह से स्टक हो जाता है, मेंटली डिप्रेस्ड हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता कि उस समय पे करे क्या, क्योंकि 376 IPC का मामला बड़ा मामला होता है। ऐसे मामले में किसी को भी डर लगना स्वाभाविक है और आपके मन में यह आता है कि मैंने कुछ किया नहीं, और यदि कुछ मामलों में कुछ किया भी है तो वो सब कुछ आपसी सहमति से था, लेकिन आज मेरे ऊपर 376 IPC का मामला लग गया है। और कई बार ऐसा होता है कि लड़का लड़की आपस में आपसी सहमति से साथ में रहते हैं और उनके बीच में शादी जैसी कोई बात नहीं होती, लेकिन बाद में जब लड़की कहती है कि मुझे शादी करनी है और लड़का मना करता है किन्हीं कारणों से, तो 376 IPC का मामला दर्ज हो जाता है। हाँ ठीक है, वहाँ पे बिल्कुल गलत है ये चीज़, जहाँ पे वास्तव में लड़के ने भी शादी के लिए बोला हो कि मैं तुमसे शादी करूंगा और अपनी बातों में लेके लड़की से संबंध बना लियो और बाद में लड़की को छोड़ दे, तो यहाँ पर पूरी तरह से लड़के की गलती है और ऐसे लड़कों को सजा भी मिलनी चाहिए। लेकिन वहां पर जहां पर शादी का कोई कमिटमेंट ही दोनों के बीच में नहीं हुआ, दोनों आपसी सहमति से साथ में थे और दोनों का मानना यह था कि ठीक है जब तक रह रहे हैं ऐसे ही रहेंगे और बाद में जब नहीं रहना होगा तो अलग हो जाएंगे, लेकिन फिर भी 376 IPC दर्ज हो गया। तो ऐसे मामले में फिर लड़के को और उसके परिवार को बचाना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि वहां पर जो उसका परिवार होता है वो भी उसके साथ साथ सफर करता है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को 5 पॉइंट बताने वाला हूं जिनसे आप खुद ये आकलन कर सकते हैं कि आप कहां पे स्टैंड करते हैं, आपका केस कितना मजबूत है या कितना वीक है और आपको क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जब कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम की गहराई को नापना बहुत ही जरूरी होता है। ऐसे ही Section 376 IPC के मामले में सबसे पहले आपको देखना यह जरूरी है कि आपका केस कितना स्ट्रांग है या कितना वीक है, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। और दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि आपको इस तरह की लीगल जानकारियां समय-समय पर मिलती रहें। दोस्तों, 376 IPC के मामले में लड़की एक एफआईआर दर्ज करती है। आप एक बात नोट कर लीजिए, मैं यहाँ केवल उन मामलों की बात कर रहा हूं जहां पर फॉल्स एफआईआर दर्ज होती है। जो जेन्युइन मामले हैं उनकी बात मैं बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। तो फॉल्स एफआईआर के केस में क्या होता है, उस एफआईआर में जनरली घटना का समय, घटना की दिनांक, घटना का स्थान मेंशन नहीं होता क्लियरली। बस ये बोला होता है मेरा शारीरिक शोषण किया, इतने सालों से मेरा शारीरिक शोषण किया। तो दोस्तों, ये चीज अगर आपकी एफआईआर में है, मतलब डेट मेंशन नहीं है, टाइम मेंशन नहीं है, घटना का स्थान मेंशन नहीं है, तो फिर दोस्तों ऐसे में आपको इसका फायदा मिलेगा अगर आपके ऊपर स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं है। सेकेंड चीज, लड़की के बयान होते हैं इसके बाद एक सौ चौंसठ सीआरपीसी में मजिस्ट्रेट के सामने। अब मजिस्ट्रेट के सामने जाकर के वो जो बयान देती है वो ओरली बयान देती है, तो कई बार उसकी एफआईआर से उसके जो बयान है वो मिसमैच हो जाते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन उनमें आ जाता है। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन भी आपके काम आएगा कि उसने एफआईआर में कुछ और बोला है और 164 सीआरपीसी में कुछ और बोला है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है मेडिकल। आप ये जरूर जानिए कि पुलिस ने उसका मेडिकल करवाया या नहीं, क्योंकि जो मेडिकल होता है जनरली जब भी संबंध बनाए जाते हैं उसके बहत्तर घंटे के अंदर अंदर कराया जाता है। और दोस्तों देर से कराए गए मेडिकल में कुछ भी नहीं आता, मेडिकल क्लियर आता है तो वो चीज़ आपके फेवर में हो जाती है। तो आप ये जरूर देख लें कि लड़की ने कोई मेडिकल दाखिल किया है या नहीं, और अगर किया है तो उस पर क्या लिखा है। चौथी चीज़ आती है दोस्तों डीएनए रिपोर्ट। पुलिस के द्वारा डीएनए जांच भी कराई जाती है और डीएनए जांच से, जैसे कि मैंने पहले भी इस पर वीडियो बनाया था, काफ़ी सारे लोगों ने उस वीडियो को देखा है। उस वीडियो में मैंने बताया था कि डीएनए टेस्ट से पिछले छह महीने तक के संबंध का पता चल जाता है अगर आपने उसके साथ ऐसा कोई भी संबंध पिछले छह महीने में बनाया है। तो यदि आपने उसके साथ संबंध नहीं बनाया है या संबंध बहुत पहले कभी सहमति से बने थे और छह महीने से ज़्यादा समय गुजर चुका है तो डीएनए में भी कुछ नहीं आएगा, डीएनए भी आपका नॉर्मल आएगा। तो ये भी आपके फेवर की चीज़ होती है। अगला दोस्तों ये होता है जहाँ पे जेन्युइन रेप के मामले होते हैं, जो, जो कि एक बहुत ही हीनियस क्राइम है और इसके लिए कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए। उस, तो दोस्तों उस समय पे लड़की के घटना के टाइम पे पहने गए कपड़े और लड़के के कपड़े कस्टडी में लिए जाते हैं और उनको जांच के लिए भेजा जाता है और लैब से उनकी जांच करवाई जाती है, सैंपल्स का मिलान किया जाता है। लेकिन जहां पे मामले ऐसे होते हैं जहां सिर्फ कहानी बनाई जा रही है, बहुत पहले की घटना बताई जा रही है, वहां पर इस तरह की कोई कपड़ों की जांच भी नहीं होती है। तो ये भी आपके फेवर में एक चीज है। तो पांच चीजें मैंने आपको बताई, पहली एफआईआर, दूसरा एक सौ चौंसठ के बयान, तीसरा लड़की का मेडिकल, चौथा डीएनए रिपोर्ट और पांचवा मैंने आपको बताया कपड़ों की जांच करके सैंपल का मिलाना। तो दोस्तों यदि ये पांचों पॉइंट आपके मामले में भी हैं तो आपका मामला आपके फेवर में है और इन पांचों में से कोई चीज आपके अगेंस्ट है तो फिर आपको बहुत ही सावधानी रखनी है और बहुत ही अच्छी गाइडेंस के साथ आपको आगे बढ़ना है। आपको किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज करना नहीं करना है, अपने अपने मामलों में बहुत ही एक्सपीरियंस्ड वकील आपको नियुक्त करना है ताकि आप इससे बाहर निकल सकें। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.